सो फाइनली यार काफी दिनों बाद माइक्रोमैक्स ने अपना एक नया IN 2C device को यार इंडिया में लॉन्च कर दिया है। अभी यार ये मेरे पास आ चुका है, इसकी आपको क्विक सी अनबॉक्सिंग दिखा दूं तो इस तरीके का normal 2C in by Micromax लिखा हुआ बॉक्स मिलता है। बैक में आपको कुछ स्पेसिफिकेशन जैसे A seventy five A R M Cortex का आपको ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिल जाएगा, 6.52 इंच की आपको H D plus display देखने को मिल जाएगी, साथ ही साथ 8 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा देखने को मिल जाता है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, उसके अलावा 10 वॉट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है। जल्दी से करते हैं सील को ब्रेक और खोलते हैं। तो सबसे ऊपर रखा हुआ है हमारा उसी तरीके से पुराने तरीके से फोन, रखते हैं इसको थोड़ा सा साइड में। बाकी अगर देखें तो अंदर आपको एक पर्चा देखने को मिलता है, इसके अंदर क्या मिल जाएगा तो कुछ आपको यहाँ पे मिल जाती है एक सबसे पहले सिम इजेक्टर पिन, साथ ही साथ आपको एक मिल जाएगा यूजर मैनुअल, उसी के अलावा आपको एक टेम्पर्ड ग्लास और एक कवर दोनों ही बॉक्स में देखने को मिल जाता है। बाकी नीचे देखें तो यूएसबी टाइप सी केबल है एंड आपको एक 10 वॉट का चिंटू मिंटू सा यार या चार्जर मिलता है। और कतई मस्त चीज आपको दिखाऊं, ये देखो इसके अंदर बत्ती जलती है जब आप इसको चार्जिंग से कनेक्ट करो। रखते हैं सब चीज साइड में यार, निकालते हैं अपने फोन को बाहर। ओहो निकालते ही यार ये वाला इशू माइक्रोमैक्स में पहले से देखने को मिल गया। इसके बैग में कुछ स्टिकर फिर से चिपक गया। जल्दी से करते हैं उसको क्लीन और निकालते हैं। तो भाई आ चुका है यहाँ पे फोन। IN 2B जैसा ही डिजाइन आपको देखने को मिलता है, हालांकि वहां से थोड़ा सा डिग्रेड आपको मिलेगा कि इसके अंदर आपको कोई भी फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं देखने को मिलता है, सिंपल बस आपको नॉर्मल फेस अनलॉक देखने को मिलेगा, तो वो थोड़ा सा एक डाउनग्रेड पॉइंट में जाता है। बाकी बैक से आपको यहाँ पे मैट फिनिश देखने को मिलती है, तो कोई भी फिंगरप्रिंट स्मचेस, कोई भी स्क्रैचेस वगैरह की आपको चिंता फिक्र नहीं करनी पड़ेगी और लुक वाइज भी आपको अच्छा देखने को मिलता है। इन हैंड फील की बात करूं, थोड़ा सा हैवी जरूर से हाथ में फील हो रहा है, I think 200 ग्राम 200 ग्राम के आसपास का वेट इसका जरूर से होगा, लेकिन यार बैक में स्पीकर दिया है, ये चीज मैंने आउट ऑफ the box देखी, इधर डिजाइन में इंप्रूवमेंट नहीं किया है क्योंकि अगर आप ऐसे रखते हो तो आवाज जो है दब सी जाती है, तो उधर थोड़ा सा इंप्रूवमेंट करा जा सकता था इनका। अब इसकी मेन हाईलाइट जो है ना वो है प्रोसेसर, क्योंकि इसके अंदर यूनिसॉक का T610 वाला दिया हुआ है, जो कि इस प्राइस में जिसमें ये आया है I think आपको काफी मस्त परफॉर्मेंस देता है। सबसे पहले एंटुटू स्कोर दिखा दूं या गीकबेंच स्कोर दिखा दूं, इवन आप सीपीयू थ्रॉटलिंग देख लो, ठीक ठाक सा आपको यहाँ पे स्कोर्स वगैरह देखने को मिल जाता है। अब डे टू डे यूजेस में ये तो बहुत ही मक्खन की तरह परफॉर्म करता है, आपको कोई भी यहाँ पे कभी भी लैग्स या शटर्स वगैरह बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। ये चीज मैं कहूंगा यार डे टू डे यूजेस के लिए बहुत ही बेटर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। हालांकि यार इसका सिर्फ एक ही वेरिएंट अभी लॉन्च किया है, 3 और बत्तीस जीबी, जो कि आता है यार पुराने E M M C P storage के साथ, जिसके कारणवश थोड़े लैग्स या जिटर्स आपको ज्यादा देखने के लिए मिलेंगे एज कंपेयर टू मैंने जो दूसरे डिवाइसेस देखे चाहे इन्फिनिक्स वगैरह के मुकाबले यहाँ पे थोड़ा सा स्लो ज्यादा ये फील हुआ है। लेकिन इसके अलावा अगर आप इसमें गेमिंग करते हो तो अल्ट्रा सेटिंग में आप गेमिंग इसके अंदर कर सकते हो, वो भी यार बहुत ही कम फ्रेम ड्रॉप देखने को मिलते हैं। हालांकि ये हीट भी होता है, बहुत ही आराम से आप 45 पार यहाँ पे जा सकते हो इसकी हीटिंग की समस्या में, जो कि अगर आप एक आर लगा के तार इसके अंदर खेलते हो वो चीज़ आपको मिलेगी। उसके बाद थोड़े बहुत फ्रेम ड्रॉप जरूर से आपको मिल जाएंगे। लेकिन यार ये जैसे कि मैंने बताया प्राइस पॉइंट में आपको एक पावरफुल फोन देने की यहाँ पे माइक्रोमैक्स ने कोशिश करी है, जो कि यहाँ पे आपको पावर जरूर से दे देगा। डे टू डे में आपको बहुत ज्यादा कोई दिक्कत नहीं देगा। स्टॉक एंड्रॉइड वाली चीज है आपको देखने को मिलेगी, ज्यादा कोई चेंजेस नहीं देखने को मिलते हैं, पूरा क्लीन ब्लोटवेयर फ्री आपको यहाँ पे ये रोम देखने के लिए मिल जाती है। अभी इतने कुछ बग्स वगैरह तो मुझे नहीं देखने को मिले, ठीक ठाक वर्क करती हुई यहाँ पे मिल रही है। लेकिन सिक्योरिटी पैच जब ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, फोन को आए हुए एक हफ्ता हो चुका है, तो इसमें अभी नवंबर 2021 का चल रहा है।
माइक्रोमैक्स को वो थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा अपडेट्स वगैरह में, वरना क्या होगा यार, ऐसे ही फिर रहेगा। देखो अपडेट्स वगैरह आती है तो ठीक है, नहीं आती है तो ऐसे ही आपको ये देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी 5000 हज़ार की बैटरी मिल जाती है, डिसेंट सा यहाँ पे वर्क कर रही है और 10 वॉट की चार्जिंग मिलती है जो कि दो घंटा 20 मिनट के अराउंड आपके फ़ोन को फुल चार्ज कर देगी। अगर यहाँ पे बात करूँ डिस्प्ले की तो डिस्प्ले में कोई मेजर चेंज यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। अभी भी आपको वाटर ड्रॉप वाली डिस्प्ले देखने को मिलेगी 6.52 इंच की एच डी प्लस डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाती है, जिसकी यार फोर हंड्रेड निट्स आउटडोर ब्राइटनेस। अब one of the best display तो मैं यहाँ पे इसको नहीं कहूँगा क्योंकि यार थोड़े थोड़े पिक्सल्स मुझे यहाँ पे पता चल रहे हैं क्योंकि डिस्प्ले काफ़ी बड़ी है और यहाँ पे यार जो एच डी प्लस ही दी हुई है तो उससे थोड़ा सा पता यहाँ पे ज़रूर से चल रहा है। आउटडोर ब्राइटनेस भी यार बहुत ही डिसेंट सी है मैं कहूँगा। अगर आप डायरेक्ट सनलाइट में जाओगे तो विजिबल काफ़ी कम होता है, बहुत ज़्यादा जोर लगाना होगा और थोड़ा सा शैडो में जाना होगा, उसके बाद ही आपको यहाँ पे कंटेंट वगैरह दिखेंगे। बाकी अगर डिस्प्ले क्वालिटी अगर आप देखो बेजल्स वगैरह थोड़े से बड़े मिलते हैं, इवन ऊपर का आप देखोगे यू शेप वाला वाटर ड्रॉप नॉच थोड़ा सा बड़ा वहाँ पे मुझे लगा है। हालांकि अगर मैं व्यूइंग एंगल बताऊंगा तो ठीक ठाक सा आपको देखने के लिए मिल जाता है। कलर्स वगैरह थोड़े से सैचुरेटेड साइड में ज़रूर से आपको देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन हाँ देखने में आपको कलर्स वगैरह अच्छे देखने को मिलेंगे, ज़्यादा आपको कोई वो इशू नहीं देता है। Display one of the best नहीं कहूँगा इस प्राइस रेंज में, बहुत ही एवरेज टाइप की मुझे यहाँ पे फिलहाल के लिए लगी है। बाकी कैमरा की बात रही तो बैक में आपको एट मेगापिक्सल का एक कैमरा मिल जाएगा, फ्रंट में पांच मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा मिल जाता है। बहुत ही एवरेज सी क्वालिटी आपको देखने के लिए मिलती है, चाहे एट मेगापिक्सल की बात करूँ ठीक ठाक सी इमेजेस निकाल देता है, आउटडोर में तो ठीक है, इंडोर में तो इतने अच्छी तरीके से परफॉर्म नहीं करेगा। साथ ही साथ फाइव मेगापिक्सल का भी आप देखोगे तो ठीक ठाक से आपको फोटोज वगैरह यहाँ पे निकाल के दे देता है। बहुत ही ओवर द टॉप कुछ अलग से यहाँ पे एज सच नहीं दिया हुआ है, ठीक ठाक से आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। ओवरऑल अगर मैं इस फोन की बात करूँ तो इतना ज्यादा कुछ खास मुझे इस फोन में लगा नहीं है। सॉफ्टवेयर इन्होंने पुराना दिया है, एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलती है, फिंगरप्रिंट सेंसर भी गायब हो चुका है और तीन और बत्तीस जीबी वाला ही कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है। सब चीज़ प्राइसिंग पे डिपेंड करता है। अब मेरे हिसाब से अगर ये सात हज़ार के अंदर आता है तब तो एक अच्छा फ़ोन हो सकता है, उससे ऊपर जाता है तो मैं इतना खासा रिकमेंड कर नहीं पाऊंगा। सात या आठ के बीच में रहता है तो ठीक ठाक सा आपको ये बस डिवाइस देखने को मिलेगा। माइक्रोमैक्स का वो वाव वाला फैक्टर यार जो चल रहा था ना, महारत महान, वो वाला ख़त्म हो चुका है यार, अब दिख नहीं रहा है। देखो किस तरीके से रहता है। आपको अगर इसके साथ किसी फ़ोन का कंपेरिजन चाहिए तो ज़रूर से बताना कमेंट सेक्शन में, वो देने की कोशिश करूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय।